नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है सी देवांग मशूरी, मैं आप सबका चैनल में स्वागत करता हूं। नायका जो कि एक स्टार्टअप है जो रिसेंटली में प्रॉफिटेबल हुआ है, इसका आईपीओ आ रहा है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या है नायका की कहानी, क्या है उसकी फ्यूचर की स्ट्रैटेजी, साथ में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि उसके फाइनेंशियल्स कैसे है, कंपनी के आईपीओ की डिटेल्स जैसे कि आईपीओ कब आ रहा है, क्या मार्केट कैप रहेगा, क्या प्राइस बैंड रहेगा, उसका grey market premium क्या चल रहा है और फाइनली मेरा वर्डिक्ट क्या है नायका के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो से, नायका के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन और उसका business model समझते हैं। नायका 2012 में स्टैब्लिश हुई कंपनी एक ब्यूटी ई कॉमर्स स्टार्टअप है, यानी कि आपको अगर ब्यूटी से जितने भी रिलेटेड प्रोडक्ट्स चाहिए, अगर आप इनकी वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको लिपस्टिक भी मिलेगा, आपको कलर बार भी मिलेगा, आपको आईब्रो रिलेटेड आइटम और सारे स्किन से लेके ब्यूटी के रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट्स है वो सब आपको इनकी वेबसाइट पे मिलेंगे। यही नहीं, जैसे कि मंत्रा एक क्लोथिंग में एक्सपर्ट है, फैशन क्लोथ्स में एक्सपर्ट है, वैसे ही नायका ब्यूटी प्रोडक्ट्स में एक्सपर्ट है और इसीलिए लोग फ्लिपकार्ट, अमेजॉन या कहीं और से ब्यूटी प्रोडक्ट्स खरीदने की बजाय नायका पे जाके ब्यूटी प्रोडक्ट्स खरीदते हैं। और एक बहुत अच्छा कस्टमर एक्सपीरियंस जिसपे कि बहुत सारे तरीके के फिल्टर्स भी हो जाते हैं, बहुत सारे कंपैरिजन के तरीके भी है, इतनी सारी ब्रांड्स के बीच कौन सा सबसे कॉस्ट इफेक्टिव पड़ रहा है, कौन सा सबसे अच्छा दिख रहा है, वो सब कस्टमर को जानकारी एक वेबसाइट पे ही मिल जाती है। इसलिए मैं इसे ब्यूटी प्रोडक्ट्स का एक्सपर्ट बोलता हूँ। कंपनी दूसरों की ब्रांड्स बेचती है और मेजर रेवेन्यू वहां से ही आता है, बट कंपनी की खुद की भी इन हाउस ब्रांड्स हैं जैसे कि नायका कॉस्मेटिक्स और नायका नेचुरल्स। ये सारे ऑप्शंस, ये सारी ब्रांड्स के साथ कंपनी जो है मेंस ग्रूमिंग प्रोडक्ट में भी है। 2015 में कंपनी ने मेंस के जितने भी ग्रूमिंग आइटम्स है, जैसे कि शेवर हो गया, ऑयल हो गया, शैम्पू हो गया, बियर्ड ऑयल हो गया, ये सारी चीज़ें भी कंपनी अब बेचती है। तो कंपनी फीमेल के साथ मेल कैटेगरी में भी आगे एक कस्टमर एक्सपीरियंस को अपना फ्रंट रखते हुए बढ़ रही है। कंपनी की अगर हम टाइप्स की बात करें तो कंपनी की बहुत बड़ी बड़ी ब्रांड्स के साथ टाइप है, जैसे कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, एल्का, होनांसा, लॉरियल। कंपनी का एक अच्छा रेवेन्यू इन बड़ी इन बड़ी कंपनियों उसके प्रोडक्ट सेल करके ही आता है। कंपनी की अगर हम ऑफलाइन ऑनलाइन स्टोर्स की बात करें तो कंपनी ने स्टार्ट तो ऑनलाइन करा था, पर 2015 के बाद से कंपनी ऑफलाइन स्ट्रैटेजी में भी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ी, बट इतना खास अभी तक ऑफलाइन में एक अपना मार्क नहीं बना पाई है, क्योंकि कंपनी के आज भी अराउंड 96-97% जो रेवेन्यू है वो ऑनलाइन ही आते हैं। और कोरोना के बाद से इनका जो एक स्ट्रैटेजी अब फिजिकल आउटलेट्स को लेकर वो इन्होंने बहुत धीरे कर दिया है और वापस से उस पर एक सोच विचार कर रहे हैं कि क्या ऑफलाइन स्ट्रैटेजी पे अभी एग्रेसिव होना चाहिए या नहीं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंपनी खुद के ब्रांड्स भी बेचती है, बट खुद के ब्रांड्स का इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत कम है, सिर्फ 5 से 7% ही कंट्रीब्यूशन है खुद के ब्रांड्स का। यानी कि मेजॉरिटी ऑफ द सेल्स जो आती है कंपनी की वो आती है इन बड़ी कंपनीज के प्रोडक्ट्स को यहाँ पे बेचने में। और अगर आप नायका से खरीदते हैं तो आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट्स या डील्स अपने आप मिल जाएगा।
इसलिए भी लोग यहाँ पे जाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं कस्टमर एक्सपीरियंस बेस्ट प्राइसिंग के कारण। अब हम अगर बात करें कि कंपनी आईपीओ लेके क्यों आ रही है, मतलब प्राइवेट फंडिंग ऑलरेडी इतनी तेज़ी से चल रही है, फिर भी कंपनी को आईपीओ लेके क्यों आना है, तो पहली कारण है इसका कि जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स है उनको एक एग्जिट देना, और दूसरी बात यह है कंपनी को जो पैसा रेस करना है एक पार्ट वो करना है नए कस्टमर एक्विजिशन पे, अपनी ऑलरेडी जो ब्रांड प्रेजेंस है उसको टायर टू और टायर थ्री सिटीज में बढ़ाने के लिए, और इसके लिए हैवी मार्केटिंग खर्चा भी लगता है। अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल्स को आज देखेंगे तो around 11 to 12 percent of the revenues जो है वो मार्केटिंग एक्सपेंडिचर पे खर्च हो जाते हैं, यानी कि ये कंपनी के लिए मार्केटिंग एक ऐसा वे है जिसके बिना ये कंपनी के प्रोडक्ट्स बिक नहीं सकते। और ये बहुत ट्रू भी है, क्योंकि अगर हम फैशन प्रोडक्ट्स को देखें, हम ब्यूटी प्रोडक्ट्स को देखें, तो ये एक बहुत कॉम्पिटिटिव स्पेस हो जाती है जहाँ पे आपको कंटिन्यूस मार्केटिंग करना ज़रूरी है, क्योंकि आपने मार्केटिंग बंद करी तो कस्टमर इधर उधर कहीं ना कहीं चले जाएगा। आपने अपनी सर्विसेज में ज़रा सी भी चूक रखी तो कस्टमर इधर उधर चले जाएगा, क्योंकि ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा तेज़ी से ऊपर नीचे होती रहती है। फैशन जो है बदलते जाता है, ब्यूटी प्रोडक्ट्स नए आते जाते हैं। अब हम बात करते हैं कंपनी की ग्रोथ रेट्स की। कंपनी के हम ग्रोथ रेट्स की बात करें तो अराउंड 2019 में कंपनी का जो रेवेन्यू था वो था 1111 करोड़ का, और हम 2021 की अगर बात करें तो 2910 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू, यानी कि ऑलमोस्ट 2.8x जो है वो रेवेन्यू ने दो साल में जंप लिया है। और प्रॉफिट की बात करें तो ये कंपनी 2019 से लेकर अभी तक में लॉस टू प्रॉफिट हो गई है। अराउंड 24 करोड़ का जो लॉस था वो 2021 में 61 करोड़ का प्रॉफिट बन चुका है। सेकेंड बात अब हम करते हैं वो है ipo details की। कंपनी का जो आईपीओ है वो 28 अक्टूबर से आएगा, जो कि फर्स्ट नवंबर तक चलेगा। आईपीओ का जो प्राइस बैंड है वो अराउंड 1085 से लेके 1125 रुपीस तक का है। ऊपर के प्राइस बैंड यानी कि 1125 पे अगर हम कंपनी का मार्केट कैप देखें तो कंपनी का मार्केट कैप अराउंड 52,300 करोड़ का होगा। हाँ, 52,300 करोड़ का टोटल आईपीओ में जो कंपनी को पैसे रेस करने हैं वो अराउंड 5,300 करोड़ रुपए रेस करने हैं, जिसका ऑब्जेक्टिव एक है कि जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स है उनको एग्जिट देना, थोड़ा प्रमोटर भी अपना शेयर बेच रहे हैं, और मार्केटिंग के खर्चों के लिए पैसे इकट्ठे करना। बात करते हैं अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की, listing gains होंगे कि नहीं। इसके लिए हम grey market premium को देखते हैं। जो grey market premium है नायका का वो अराउंड 60% का है, यानी कि 1125 का ये जो शेयर है ये ऑलरेडी 1700 पार grey market premium पे आज है। मतलब कि listing gains के लिए ये कंपनी अच्छा हो सकती है।
अब हम अगर बात करें कि मेरा फाइनल वर्डिक्ट क्या है इस आईपीओ पे, तो कंपनी जो है वो एक ई कॉमर्स स्टार्टअप है और आप अगर इस टाइप के बिजनेस को ट्रेडिशनल तरीके से वैल्यू करने जाएंगे तो ये वैल्यूएशन बहुत हाई लगेगा, यानी कि ऑलमोस्ट ट्वेंटी एक्स ऑफ सेल्स का कंपनी का वैल्यू लगेगा 52,300 करोड़ के आसपास का। अगर हम grey market premium को भी देखें और अगर कंपनी 50-60% और प्रीमियम पे लिस्ट होती है तो यही मार्केट कैपिटलाइजेशन 75,000 करोड़ 70,000 करोड़ के आसपास का आ जाएगा। इस वैल्यू पे कंपनी अगर हम ट्रेडिशनल तरीके से देखेंगे तो कंपनी बहुत रिचली वैल्यूड लगेगी, बट ये जितने भी ई कॉमर्स स्टार्टअप्स है और जितने भी प्लेटफॉर्म बिजनेस है, इनमें जो ग्रोथ पोटेंशियल होता है ना, वो ग्रोथ पोटेंशियल बहुत ह्यूज होता है। और जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स है, अगर टायर टू टायर थ्री में कंपनी ने अच्छी ग्रिप पकड़ ली तो ये बहुत अच्छा एक बिल्कुल जे शेप ग्रोथ रेट आगे भी आ सकता है। आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि इसमें जो रिस्क एलिमेंट है वो क्या है। कंपनी अगर ब्यूटी प्रोडक्ट्स में मार्केटिंग एक्सपेंडिचर कम करती है, अपनी जो ओवरऑल रीच है, नए कस्टमर एक्विजिशन वो अगर धीरे करती है तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। बट कंपनी के इस आईपीओ और उसके ऑब्जेक्ट के हिसाब से ऐसा लगता, लगता तो नहीं है कि कंपनी का कहीं भी एक ग्रोथ से रिलेटेड कुछ भी ऐसा सॉफ्ट कॉर्नर है। कंपनी बहुत हार्ड है ग्रोथ पे, कंपनी को ग्रोथ चाहिए, इन्वेस्टर्स को ग्रोथ चाहिए, क्योंकि पैसा तो सबका इसी से बनता है, प्रमोटर का पैसा भी इसी से बनता है। सो, इसलिए मुझे लगता है कि ये कंपनी लॉन्ग टर्म में भी अच्छा कर सकती है। हो सकता है थोड़े टाइम इसके वैल्यूएशन को लेके काफ़ी चर्चा रहे, बट लॉन्गर पीरियड में ई कॉमर्स जो एक ऐसा चीज़ है जहाँ पे हमने पहले भी पास्ट में बहुत एग्जाम्पल्स देखे, जैसे कि अमेजॉन हो गया जो हमेशा ही प्रीमियम, हमेशा ही महंगा लगा है। मतलब आप पिछले पंद्रह साल से देखेंगे तो आपको अमेजॉन हमेशा ही महंगा मिलेगा, क्योंकि इनमें ग्रोथ पोटेंशियल ही इतना होता है। ओवरऑल आपके पास कोई ज्योग्राफिकल रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती है, आज इंडिया में कर रहे हैं, कल आप जाके बाहर भी कर सकते हैं। सो इसलिए कंपनी एक अच्छे listing gain के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा। क्या आप नायका के आईपीओ में सब्सक्राइब करेंगे या नहीं, कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, क्योंकि आपका हर एक सब्सक्रिप्शन हमारा मोटिवेशन होता है। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। See you guys, see a Devang Maheshwari, thank you.